नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट और डोस्ट भरगव आज मैं रिव्यू करेवाला हूँ इस इसका यह है चावबा का 2000 वाट का एक हैर ड्रेयर दोस्तों आप विश्वास नहीं करेंगे इतना प्रोफेशनल होने के बाद भी इसका दाम बहुत कम है इसका दाम है 480 और अगर आपको भी यह हैर ड्रेयर खरेदना है तो इसका बेस्ट पै लिंक आपको इस वीडियो के डेस्केप्शन में मिल जाएगा वहां से आप इसको खरेद सकते हैं और दोस्तों मैंने इसको पिछले साल खरेदा था मतलब एक साल हो गया है और थोड़ा सा भी प्रोड अगर आपका बाल बूर्ट खराब है और आपको लगता है कि कोई फाइडा नहीं है कुसा भी कढ़के फाइडा नहीं है तो एक बर इसको अजमाई ही है मैंने थी पहले विश्वास नहीं किया था मेरा बाल जो थे तेरे मेरे थे स्रिंट में कंगी से बाल करता था लेकिन जब से मैंने ये खरीदा मेरा बाल ठीक होने लगे तो आज मैं इसके बारे में सब कुछ आपको बताऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं इसका रिव्यू तो दोस्तो जैसे आप देख सकते हैं इस hair dryer का company का नाम है चाओबा और model name है 2800 और नीचे लिखा है professional styling tools मतलब यह professional tool है professional hair dryer है और 2000 watt का है लिखा है और देखने में एक gun जैसा है पकड़ने के लिए वो अच्छा है holding style वो अच्छा है और इसके साथ आपको क्या मिलता है यह एक यह मिलेगा ऐसा और डूसरा ऐसा मिलेगा दोनों में साइस और डिफ्रेंस से आप जैख सकते हैं एक छोटा है बड़ा है आपके हिसाब से आप दगा सकते हैं जो भी चाहिए और जो वायर है यह भी बहुत लंबा है यह plug है ऐसा plug है और इसके पीछे यह वाला है जहां से हावा अंदर जाता है यहां पर एक net लगा हुआ है और सामने वाला ऐसा है और यहां पर जो हैंडल है परकड़ने के लिए वहां पर ही वो बटन से तो क्या-क्या बटन से मैं दिखा देता हूं यह जो बटन है इसके बारे में थोड़े देर के बार ही बताओंगा और यह है अन अफ स्विस यह पहला वाला zero मतलब off में है अभी उसके बाद अभी on हो जाएगा यह पहला speed है इसके बाद और दबाने से यह full speed में जाएगा दोबरा जैसे इसको off कर सकते हैं और यह red वाला है इसका heating का switch है यह अभी off में है मतलब अभी गरम हवा नहीं आएगा, अभी एक में है, तो मतलब थोड़ा गरम हवा आएगा, और अभी दो नमबर पर है, मतलब बहुत गरम हवा आएगा, बहुत जज़ा आएगा, तो अभी इसका बात करता हूँ, तो ये कब कामाएगा, ये तब कामाता है, जब ये ओन हो, ये hair dryer on हो चल रहा है और यहां से सामने से गरम हवा आ रहा है तभी ये दबाने से गरम हवा आना बंद हो जाएगा नॉर्मल हवा आएगा थंदा हवा आएगा तो उसके बाद फिर से छोड़ेंगे तो फिर से गरम हवा आएगा मतलब ये गरम हवा को अन अफ करने के लिए है ये और यहां पर हुक जे सरिया हुआ है जिससे आप इसको कहीं दिवार पे लटका सकते हैं तो अभी दिखा देता हूँ आपको ये वार कितना लंबा है देखिए कितना लंबा है ये देखिए काफी लंबा है और इस साइड में ये जो है ये कोई स्वीश नहीं है सिर्फ एक डिजाइन है दोस्तो इस हैर ड्यायर में दो आप्शन है होट एर और कोल लेयर का मतलब इससे गरम हवा हुआ भी निकलता है अधा हवा भी निकलता है तो कैसे निकलेगा मैं दिखाता हूं तो मिन यहां पे लगा लिया है प्लाग को तो तो अभी मैं on करू गा यह जो red भाला है यह zero में है मतलब थंदी हवा आएगा और यह ओन करने के लिए मैं अब यह ओन करूं गा तो पहले मैं एक नंबर के फैन इस्पित में ओन करूं गा तो यह हो गया ओन खुद्ध आ फंदा हवा रहा है किसे पास से कर रहा हूं थो जो फोलें में जहीं हो रहा है कि कि यह रट के मैं एक नूमर में दूंगा तो फोड़ा ग्रम हवा ऐंगा थोड़ा मतलब वोट यहा तो फिर से आFR परूबान करूँ अ भूड़ा ग्रम्हवा आ रहा है मतलब जईदा पाश नहीं जा सकता हूं अभी दो नमर में दूंगा बहुत ग्रम हवा आएगा दोस्तों बहुत गरम हवा आ रहा है, बहुत ही गरम है, मतलब इतना गरम है ना, मतलब इसको खोल के आप एज रूम हीटर भी उस कर सकते हैं, मतलब इससे जो हवा निकलता है एक रूम को भी गरम कर सकता है, छोटा रूम को, मतलब इतना गरम हवा आ रहा है, तो दिपेंड कर हवा तो अभी यह एक नमर में था थर्डर पहले अभी मैं दो नमर में आउन करूंगा और थंदा हवा में तो अभी मैंने रेट को जीरो में किया है और इसको उपर वाला आउन को मैं दो नमर में करूंगा तो सबसे ज़्यादा हवा आएगा दिखेगा यह है एक नमर में यह है दो हम अब हम देखा कितना स्पीद है मतलब यह एक ब्लॉर का भी काम करता है मतलब इतना जोर से हवा निकलता है आपको हवा का इसकी दिखाने के लिए मैंने यहां पर कुछ नमर में आओ नमक फेका है, यह देखिए, अभी मैंने नमक फेका है, अभी उसको औ級 कर के आ को दिखाऊंगा कितना जोर से ज्याएगा, अभी एक नमर पे पहले दूगा, मैं, देखिए, एक नमर में ऐसे हाल है, तो अभी फ्र kenn फेकाऊंगा थ्वरासा नमक फेक गेगिया, अभी दो नम मैं हाथ को नहीं ला रहा हूँ, अभी ओन करूँगा, मैं प्लाव निकल गया, तो देखा आपने पावर कितना है फैन का, तो अभी इसको आप यूज कैसे करेंगे इसको यूज करने के लिए, अभी मैं दूसरा वीडियो नहीं बना रहा हूँ, क्योंकि एक ब्रस सही है, जिससे ब्रस को घुमाते हुए, हिटिंग ऐसे देना चालिए, उसी के हिसाब से आपका बाल बनेगा, इस टैल बनेगा, लेकिन मैं दिखाऊंगा कैसे मैंने अपना ब झालने कआलने लेगा, झालने क्टालने कालने के लेंगा, ये लेकिना रहा हुए, देख्या ओस स्थे के लेगा, टो學ी मैंयोंकियोंकिन AG तो दोस्तो अभी आपने देखा मेरे बाल इसके बज़े से कितने अच्छे होगे तो मेरा रिकोमेंडेशन है ये बहुत अच्छा हैडर है एक प्रोफेशनल हैडर है तो आप इसको ले सकते हैं तो दोस्तो आज का रिव्यू मैं यहीं पर खटम करता हूँ अगर इस वीडियो से आपको थोड़ा सभी फाइदा हुआ है तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा तो आज का वीडियो यही पर खतम करता हूँ जल्दी ही मिलेंगे एक डूसरे वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार झाल